हम लोग ने पंचदश पाठ पढ़ाई कर रहे थे, चैप्टर फिफ्टीन। और चैप्टर फिफ्टीन में हम क्या पढ़ाई कर रहे थे? प्रहेलिका। प्रहेलिका का अर्थ क्या है? पहेली, मतलब किसी वस्तु या विषय का ऐसा वर्णन किया जाता है जिसके आधार पर उत्तर देना या उस वस्तु का नाम बताने में बहुत विचार करना पड़ता है। ठीक है, तो हम लोग ने पंक्ति नंबर वन और पंक्ति नंबर टू कंप्लीट कर चुके हैं। आज पंक्ति थ्री पढ़ेंगे। ठीक है, देखो, कम संजघान कृष्णः, कम संजघान कृष्णः का शीतल वाहिनी गंगा के दारा पोषण रतः कम बलवंतम न बाधते शीतम। ठीक है, पहले इसका अर्थ जानते हैं। अर्थ देखो, कम, कम का अर्थ है किसे, ठीक है, संजघान, हाँ संजघान का अर्थ है मारना, ठीक है, किसने मारा? कृष्ण, हाँ तो श्री कृष्ण ने किसको मारा? ठीक है, श्री कृष्ण ने किसको मारा? तो आप लोग को तो पता है श्री कृष्ण ने किसको मारे थे, कंस को। तो देखो इसका आंसर क्या है, कम स है। ठीक है, ये दोनों देखो, ये पहला वर्ण और ये शब्द का पहला वर्ण देखो, कंस, कंस, तो आंसर क्या है? कंस को। तो क सं, कम संजघान कृष्ण, कृष्ण ने किसको मारे थे? कंस को। फिर देखो, का शीतल वाहिनी गंगा, ठीक है, शीतल वाहिनी का अर्थ क्या है? ठंडी धारा वाली, शीतल मतलब ठंडी, ठंडी धारा वाली गंगा को वाहिनी, वाहिनी मतलब बहाने वाली गंगा। का, का का अर्थ है कौन, कौन मतलब किस जगह, ठीक है, कौन शीतल शीतल या ठंडी धारा वाली गंगा को बहने वाली जगह कौन सी है? तो कौन सी है? देखो, काशी, काशी, ठीक है, आंसर क्या है? काशी। तो शीतल ठंडी वाली गंगा कहाँ बहती है? काशी में। के दारा पोषण रहता है, दारा पोषण मतलब पत्नी के, पत्नी और बच्चों को कौन पोषण में पोषण करता है, ठीक है। तो देखो के, के का अर्थ है कौन, ठीक है, दारा पोषण रहता है मतलब कौन पत्नी सहित बच्चों को पालन पोषण में कौन लगे रहे होते हैं, ठीक है, पत्नी के साथ साथ बच्चों को, बच्चों के पालन पोषण में कौन लगे रहे होते हैं। इसका आंसर देखो क्या है, केदार पोषण रता ठीक है, ये पूरे है इसका आंसर। ठीक है, यहाँ बीच में स्पेस है, वो स्पेस नहीं रहेगा। क्या होगा? केदार पोषण रता केदार पोषण रता का अर्थ है खेती खेती के काम में संलग्न किसान मतलब केदार पोषण रहता है जो खेती में काम करते हैं किसान, वो क्या करते हैं? पत्नी के साथ साथ भी बच्चों के पालन पोषण में लगे होते हैं। कम बलवंत न बाधते सीतम। कम कम का अर्थ क्या है? किसे? ठीक है, बलवंत मतलब बलवान। न बाधते सीतम। किसे? किस बलवान को ठंड कष्ट नहीं देता? ठीक है, न बाधते न बाधते का अर्थ है कष्ट नहीं देती है। क्या? शीतम, शीत, ठंडा। ठीक है, शीत क्या है? कौन से बलवंत को, कौन से बलवान को ठंड कष्ट नहीं देती? तो देखो आंसर क्या होगा? कम बलवंत। ठीक है, आंसर क्या है? कम बलवंतम। कम बलवंतम का अर्थ क्या है? कंबल वाले व्यक्ति को। कंबल वाले व्यक्ति को का अर्थ है जिसके पास कंबल है। ठीक है, कम बलवंतम का अर्थ है कंबल वाले व्यक्ति को। जिसके पास कंबल है उसको क्या होगा? ठंड कष्ट नहीं देती, क्योंकि उसके पास तो कंबल है। ओके, तो पहला आंसर क्या है? कंस। सेकंड है काशी, और ये थर्ड वाला पूरा है केदार पोषण रहता है। ये के के अंदर स्पेस नहीं आएगा, ठीक है, विदाउट स्पेस में रहेगा केदार पोषण रहता है। और ये है कम बलवंतम। ठीक है, तो चलो नेक्स्ट देखो। वृक्षाग्रवासी न च पक्षिराजः, त्रिनेत्रधारी न च शूलपाणिः, त्वग्वस्त्रधारी न च सिद्धयोगी, जलं च बिभ्रन घटनो मेघः। देखो, वृक्षाग्रवासी न च पक्षिराज मतलब वृक्ष, वृक्षाग्रवासी मतलब वृक्ष के ऊपर वास करता है। ठीक है, वृक्ष के ऊपर रहने वाला है। न च पक्षीराज, लेकिन वो पक्षीराज नहीं है, पक्षियों के राजा नहीं है। पक्षियों के राजा कौन है? गरुड़ है। ठीक है, वो वृक्ष के ऊपर वास करता है लेकिन पक्षियों के राजा नहीं है। पक्षियों के राजा क्या है? कौन है? गरुड़ है, लेकिन वो गरुड़ नहीं है। फिर देखो त्रिनेत्रधारी मतलब तीन आंखों वाला है। त्रिनेत्रधारी मतलब तीन आंखों वाला है। न च शूलपाणि, लेकिन वो शूलपाणि नहीं है। शूलपाणि का अर्थ क्या है? त्रिशूलधारी शिव।
ठीक है, वो तो त्रिनेत्रधारी, वो तो तीन नेत्र वाले हैं, तीन आंखों वाले हैं, तो भी हाथ में त्रिशूलधारी शिव नहीं है। न च शूलपाणि, शूलपाणि का अर्थ है त्रिशूलधारी, मतलब शिव नहीं है, शिव भगवान नहीं है, क्योंकि शिव भगवान का तीन आंखों है, लेकिन ये जो है ये त्रिनेत्रधारी लेकिन शिव नहीं है। त्वग वस्त्रधारी न च सिद्ध योगी, और क्या है, छाल रूपी वस्त्रों को धारण करने वाला है। त्वग वस्त्रधारी मतलब छाल रूपी वस्त्र को धारण करने वाला है। न च सिद्ध योगी, लेकिन फिर भी वो तपस्वी या साधक नहीं है। जैसे तपस्वी या साधक क्या करते हैं, छाल वाले वस्त्र धारण करते हैं, ठीक है, ये छाल वाले वस्त्र धारण करता है, लेकिन वो सिद्ध योगी नहीं है, फिर भी वो तपस्वी या साधक नहीं है। जलम च बिभ्रन घटो न मेघ, फिर क्या है, जल को, जल को क्या करता है, बिभ्रन मतलब अंदर धारण करता है। घटो न मेघ, तो भी वो ना घड़ा है ना ही बादल है। मेघ का अर्थ है बादल, घटों का अर्थ है घड़ा। वो जल को क्या करता है, अंदर धारण करता है। जलम च विभन्न, विभन्न मतलब धारण करता है। किसको धारण करता है, जलम, जल को। कहाँ धारण करता है, अंदर धारण करता है, लेकिन ना वो घटो है ना वो बादल है। तो इसका आंसर क्या होगा, नारियल। नारियल कहाँ रहता है, पेड़ के ऊपर, और उसका तीन आंखों है नारियल के, और उसका वस्त्र क्या है, नारियल के ऊपर उसका जो छिलका है क्या है, त्वक वस्त्रधारी, और उसके अंदर क्या है, पानी है, नारियल के पानी है, ठीक है। इसका आंसर क्या है, नारियल। फिर देखो, भोजनान्ते च किं पेयं जयन्तः कस्य वै सुतः कथं विष्णुपदं प्रोक्तं तक्रं शक्यस्य दुर्लभम। देखो भोजनान्ते, भोजनान्ते मतलब भोजन के बाद, खाने के बाद, च किम पेयम, च किम मतलब क्या, पेयम क्या पीना चाहिए, ठीक है, भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए। फिर देखो जयंतः कस्य वै सुतः, जयंत किसका सुत, सुत मतलब पुत्र, ठीक है, जयंत किसका पुत्र है, सुत का अर्थ है पुत्र, ठीक है, कस्य मतलब किसका, जयंत, जयंत किसका पुत्र है। कथम विष्णु पदम प्रोक्तम, अर्थात भगवान विष्णु का स्थान स्वर्ग या मुख्य कैसे कहा गया है, ठीक है। तो चलो हम देखते हैं इसका आंसर क्या है। पहले है तक्रंग, तक्रंग का अर्थ है छाछ, ठीक है, तक्र का अर्थ है छाछ। आप लोग छाछ पिए होंगे। तो क्या पूछ रहा है? भोजनान्ते च किम पेयम, भोजन के बाद हमको क्या पीना चाहिए? तक्रंग मतलब छाछ पीना चाहिए। जयंत कस्य वही सुतः? जयंत किसका सुत है? सुत मतलब पुत्र है। शक्रस्य, क्या है शक्र का अर्थ है इंद्र। ठीक है, शक्र का अर्थ क्या है? इंद्र। तो किसका पुत्र है? इंद्र का। ठीक है, कथम विष्णु पदः पोक्तम, तो कैसे हम विष्णु को मुख्य आ, कैसे कहा गया है? तो दुर्लभम, दुर्लभम मतलब कठिनाई से प्राप्त होने योग्य। ठीक है, हम कैसे भगवान विष्णु को मुख्य पा सकते हैं? भगवान विष्णु का स्थान स्वर्ग व मुख्य कैसे कहा गया है? ना दुर्लभम, कठिनाई से प्राप्त होने योग्य। ठीक है, तो बच्चों ये चैप्टर हम लोग का आज कंप्लीट हो गया। पूरे चैप्टर को रीड करो और जहाँ समझ में नहीं आ रहा है मुझे रेस्पॉन्स ग्रुप में पूछो।